Hi friends, Rupali's Indian kitchen में आपका स्वागत है। सर्दियों का मौसम शुरू होती सर्दी खांसी सबसे पहले आ जाती है। तो आज हम दादी नानी के नुस्खों से बनी सदियों से चलती आ रही अदरक गुड़ की गटागट गोली बनाएंगे। ये स्वादिष्ट होने के साथ साथ सेहत के लिए भी ये काफ़ी फायदेमंद होती है। अदरक गुड़ को खाने से सेहत के लिए कौन से फायदे मिलने वाले हैं ये भी वीडियो के बीच बीच में आपको बताती जाऊंगी। गटागट गोली साल भर कैसे स्टोर करें कि ये जल्दी ख़राब ना हो वो भी हम देखेंगे। तो चलिए मैंने इसे कैसे बनाया है वो देखते हैं। ये फायदेमंद इम्यूनिटी बूस्टर गटागट की गोली बनाने के लिए मैंने ली है 250 ग्राम अदरक। तो अदरक हमें ऐसी लेनी है, इस तरीके से मोटी वाली अदरक होनी चाहिए। जो पतली वाली आती है ना उसमें बहुत सारे रेशे होते हैं, वो हमें नहीं लेनी है। तो सबसे पहले तो इसे हमें साफ पानी से धो के अच्छे से वॉश कर लेना है, क्योंकि इसमें ढेर सारी मिट्टी लगी रहती है। इस तरीके की जो खाने की चम्मच आती है उसे हमें अदरक का ऊपर का छिलका उतार लेना है। चम्मच ही छिलका उतारने के लिए सबसे बेस्ट होता है, क्योंकि इसे हमें बिना वेस्ट किए इसका ऊपर का छिलका निकालना है। तो चम्मच से छिलका अच्छे से उतर जाता है। तो अदरक का सबसे पहला फायदा मैं आपको बता दूं, अदरक में जिंजरोल नाम का एक असरदार पदार्थ होता है जो जोड़ों और मांसपेशियों के दर्द को कम करता है। साथ ही मुंह को साफ करने के लिए भी अदरक बेहद फायदेमंद होता है। आपने देखा होगा कि लोग चाय में अदरक डालकर पीना पसंद करते हैं। अदरक की जो तासीर होती है वो बेहद गर्म होती है। इसे खाने से शरीर में गर्मी भी बढ़ती है और ठंडी भी नहीं लगती। और ये देखिए सारे अदरक के छिलके मैंने उतार दिए हैं। और अदरक के ये जो छिलके मैंने उतारे हैं इसे फेंकना नहीं है, इनका इस्तेमाल आप चाय में भी कर सकते हो। चलिए अब इनके छोटे-छोटे टुकड़े बना लेते हैं, क्योंकि पीसने में हमें थोड़ी सी आसानी हो। फ्रेंड्स, अदरक का दूसरा फायदा ये है कि अदरक को खाने से हाजमा तो ठीक रहता ही है, साथ-साथ वजन भी कंट्रोल में रखता है। और क-, जिनको कब्ज की समस्या होती है, जैसे कि भोजन करने के बाद पेट का फूल जाना या फिर पेट की कोई भी समस्या आपको परेशान कर रही हो, तो अदरक के सेवन से वो ठीक हो जाती है। अदरक के इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़े बना लिए हैं और आपने नोटिस किया होगा कि मैंने ऐसा ही अदरक इस्तेमाल किया है जिसमें रेशे बहुत कम हो और अंदर का पल्प है वो बहुत ज़्यादा हो। अब बिना पानी का इस्तेमाल करते हुए इसे ग्राइंडर जार में डाल के पीस लेते हैं। इसकी एकदम महीन बारीक पेस्ट बनानी है। अगर इसमें छोटे-छोटे टुकड़े रह गए ना तो खाने में अच्छे नहीं लगते। कुछ इस तरीके से महीन वाली पेस्ट हमें बना लेनी है और पानी का हमने बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है। कप से इसे नाप के देखेंगे तो ये बराबर एक कप के करीब आती है। ऐसा इसलिए करना है क्योंकि गुड़ को नापने में हमें आसानी होती है। चलिए अब अदरक की पेस्ट को पैन में डाल के इसे मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भून लेते हैं। भूनना क्यों है? ताकि इसका जो थोड़ा सा कच्चापन इसमें आता है, थोड़ी सी स्मेल आती है, वो पूरी निकल जाए और ये खाने में बेहद टेस्टी बने। अदरक में ढेर सारा पानी होने की वजह से पीसने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी निकलने लगता है, तो पानी भी हमें सुखा लेना है। आयुर्वेद के अनुसार अदरक और गुड़ का सेवन करने से हमारी इम्यूनिटी तो बूस्ट होती है, साथ में सर्दी और जुकाम की जो हमें परेशानी रहती है वो भी कम हो जाती है और मोटापा जैसे शरीर में सूजन वगैरह होती है उससे भी हमें आराम मिलता है। दो मिनट चलाने के बाद इसका पानी पूरा सूख चुका है। अब हमें इसमें गुड़ डाल देना है।
गुड़ मैंने 300 ग्राम लिया है या फिर आप डेढ़ कप ले लीजिए और गुड़ को मैंने इस तरीके से बारीक कर लिया है। जितना अदरक इस्तेमाल किया है उतना ही गुड़ आप इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अदरक थोड़ा सा तीखा रहता है, इसलिए मैंने थोड़ा सा ज़्यादा यानी 300 ग्राम गुड़ लिया है। अब गुड़ को भी अच्छे से मिक्स कर देते हैं और गैस की फ्लेम को मैंने लो टू मीडियम के बीच की रखी है। अगर आपने फ्लेम को बढ़ा दिया तो गुड़ जल्दी जलने लगता है। जिस तरीके से अदरक खाना फायदेमंद होता है, उसी तरीके से हमने जो गुड़ इस्तेमाल किया है वो भी बेहद फायदेमंद होता है। गुड़ की तासीर भी गर्म होती है और ठंडी के मौसम में ये शरीर को गर्म रखने के साथ-साथ खून को साफ भी करता है। आप अदरक को सब्जियों में इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर चाय में डालकर इसे पी भी सकते हैं, लेकिन बच्चों को अगर अदरक खाने को बोलेंगे ना तो वो खाते नहीं हैं, आनाकानी करते हैं। इसलिए इस तरीके की छोटी-छोटी गोलियां अगर बना के उन्हें खिलाएंगे तो वो ये खट्टी मीठी गोलियां जो है वो आराम से खा लेते हैं। इसमें अभी भी गुड़ के दाने हैं तो इसे लगातार चलाते हुए मेल्ट कर लेते हैं। ये जो गुड़ अदरक का घोल है इसकी कंसिस्टेंसी नोटिस की आपने, अभी भी ये बेहद पतला है। यहाँ पे बेहद ध्यान से सुनने वाली एक बात दोस्तों, जब हम इसे पकाते हैं ना तो इसके छींटे बहुत बाहर आते हैं, तो इसे चलाते वक्त हाथों का ध्यान रखते हुए बड़े चम्मच का इस्तेमाल करके इसे चलाएं या फिर ग्लव्स वगैरह पहन के आप इसे चला सकते हो। पाँच से सात मिनट लगातार चलाने के बाद ये इस तरीके से गाढ़ा हो गया है। अब इसे फ्लेवरफुल बनाने के लिए कुछ मसाले ऐड कर देते हैं। सबसे पहले लिया है आधी छोटी चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच ब्लैक पेपर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और आधी छोटी चम्मच ब्लैक सॉल्ट और आधी छोटी चम्मच सादा नमक, जिसे हम घर में सब्जियों में इस्तेमाल करते हैं। ये सारे मसाले जो हमने इसमें ऐड किए हैं, इससे ये जो गटागट की गोली है ये बेहद स्वादिष्ट बन जाती है। ऐसा कहा जाता है कि गुड़ अदरक साथ-साथ खाने से जोड़ों के दर्द में तो राहत मिलती है, साथ में लीवर को ये डिटॉक्सीफाई भी करता है। श्वसन संबंधी जो समस्याएं रहती है उसे रोकता है और शरीर में जो ऊर्जा रहती है उसे बढ़ाने के साथ-साथ रक्तचाप को भी ये नियंत्रित करता है। थोड़ी देर लगातार चम्मच से चलाने के बाद इसका पानी पूरा सूख चुका है, ये गाढ़ा हो गया है। और ध्यान रखना है कि ये पूरी प्रोसेस करते समय गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम के बीच ही रखनी है। ये गटागट थोड़ी सी खट्टी मीठी और तीखी होती है, इसलिए दो बड़े चम्मच आमचूर पाउडर डाल दी है। अच्छे से मिक्स कर दिया है इसे। इसमें जो गुठलियाँ है वो सारी हमें तोड़ लेनी है। थोड़ी देर और लगातार चलाने के बाद ये जो मिश्रण है वो कढ़ाई को छोड़ने लगा है, गाढ़ा हो रहा है, लेकिन इसे छोड़ना नहीं है, लगातार चलाते जाना है। और एक फ़ायदा दोस्तों, गुड़ और अदरक दोनों कब्ज को ठीक करने में मदद करते हैं और दोनों में फाइबर की मात्रा ज़्यादा होने से डाइजेशन के लिए भी मदद मिलती है। इनके सेवन से पेट संबंधी जो बीमारियां रहती है उससे छुटकारा मिलता है। इसे हमें तब तक पकाना है जब तक ये इस तरीके से गोला ना बन जाए और ऐसे पैन को छोड़ने ना लगे। और ये बन गया है। अब गैस की फ्लेम को ऑफ कर देते हैं और इसे आराम से ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं।
एक प्लेट में निकालने के बाद आप इसे इस तरीके से स्प्रेड कर दीजिए ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। इसे अच्छे से ठंडे होने देना है, गरम-गरम इसकी गोलियां नहीं बनानी है। ठंडा होने के बाद ही आप इसकी अच्छे से गोलियां बना सकते हो। और ये पूरा ठंडा होने के बाद हाथ पे थोड़ा सा घी लगा लीजिए ताकि ये गोली बनाते वक्त हाथ से बिल्कुल भी चिपके ना। थोड़ा सा गोला उठा के उंगलियों से इस तरीके से इसकी छोटी-छोटी गोलियां बना लीजिए। और दूसरे प्लेट में मैंने पिसी हुई चीनी ली है, इसमें इन गोलियों को अच्छे से घोल लेना है ताकि पिसी हुई चीनी की कोटिंग इसके ऊपर अच्छे से हो जाए। इसी तरीके से छोटे-छोटे गोले लेकर गटागट की सारी गोलियां बना लेनी है। गोलियों की साइज़ आप अपने हिसाब से रख सकते हो, लेकिन थोड़ी सी छोटी ही रखना क्योंकि ये बेहद तीखी रहती है। इन गटागट की गोलियों पर शुगर की कोटिंग अच्छे से आ जानी चाहिए ताकि इसमें मॉइस्चर बिल्कुल भी ना लगे। और गटागट की गोली बनाने का दूसरा तरीका ये है, इस तरीके से हाथ के ऊपर थोड़ी सी शुगर ले लीजिए, थोड़ा सा गोला उठा के शुगर में घोल के इसकी छोटी सी गोली बना लीजिए। तो बनी है ना बेहद टेस्टी और स्वादिष्ट अदरक और गुड़ की गटागट की गोलियाँ। ये गटागट तो बन गए, लेकिन इसे साल भर स्टोर करने के लिए आपको क्या करना है, इन गोलियों को आपको मॉइस्चर से बचाना है। मॉइस्चर लगने से वो जल्दी गीली हो जाती है और जल्दी ख़राब भी हो जाती है। इन्हें कांच की एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करें और साथ में जो पीसी चीनी बची रहती है वो भी इसमें थोड़ी सी डाल दे, इससे चीनी उसके ऊपर लगी रहेगी। और जार से गटागट की गोली निकालने के तुरंत बाद बोतल का ढक्कन बंद कर दें। इससे भी अदरक की गटागट की गोली साल भर खराब नहीं होगी, अच्छी रहेगी। इसे खाने के जो फायदे हैं ये वीडियो में मैंने पहले ही आपको बता दिए हैं। तो ऐसे फायदेमंद इम्यूनिटी बूस्टर अदरक के गटागट आप बनाए और सर्दी खांसी से छुटकारा पाए। तो फ्रेंड्स, वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और फ्रेंड्स में वीडियो को शेयर कर दीजिए। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, ये बिल्कुल फ्री है। आगे एक नई रेसिपी के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।